हेलो फ्रेंड्स तो आज हम यह जो एससी ब्लॉक देख रहे हैं यह ब्लॉक हमें बहुत से लोगों का कहना था कि यह पाने में बुड़ जाते हैं इसका वेड़ बडने से जो हमारा वाल कंपॉंड रहता है यह काफी क्रैक हो सकता है बहुत से भाई लोग इसमें भी दूबहूने के बाद में देखेंगे इसका हम यह पाने में फून टाया नई डूबता है तो अब अब यह पाने में जो ब्लॉक है कर रहा है तो इसका वेट कैसे बढ़ेगा बहुत सो लोगों के मनों में शंका दिलों में शंका रहती है कि इसका वेट बढ़ सकता है बारिश के दिनों में और एक compound को काफी शती पहुचा सकता है डाइमेज हो सकती है क्योंकि इसका वेट नहीं बढ़ेगा यह पानी नहीं खीचेगा तो इसा वेट बढ़े गए नहीं तो इससे नहीं से रहेगा और हमारा जो काफी लोडिंग इस पिकम होगा क्योंकि पानी कंजेप्शन नहीं करता है इसके उपर आपने कभी प्राइमर यूज किया अप्लिकेशन बाहर के दिवाल पर तो यह और भी ज्यादा मुझबूत हो सकता है इससे भी ज्यादा वाटर प्रूपिंग हो सकता है तो यह वाटर प हमारा एक बेनिफिट एक ऐसा हो जाएगा कि हमें वाटर प्रूपिंग का बहुत सा कम उपर करना पड़ेगा किसमें प्राइमर भी हमने दिवाल को मार दिये तो बहुत बड़ी वाटर प्रूपिंग का काम करेगा अभी पानी में देखो मैं बार बार इसको दब हो रहा यह बार बार ऊपर आ जा रहा है तो यह जो ब्लॉक रहते हैं यह पानी कंजेफ्शन ही नहीं करते हैं मैंने इसको आपको छोटे रूप में प्रैक्टिकल करके दिखा है मैं बड़े रूप में आपने कमेंट किया तो मैं बड़े रूप में भी करके दिखाऊंगा आपको बगर उसको पानी हमारा तरफ पानी का शॉर्टेज होने के उसमें इसमें थोड़े पानी में आपको शॉर्टकट में समझाने के कोशिश की है क्योंकि हर तरफ अभी थोड़ा फिलाल पानी का कंजप्शन है तो इसे तरह आप भी दोस्तों दिल से चंका ने काले कि ये पानी लेता है ये पानी कंजिप्शन नहीं करता है ये व्लोग काफी अच्छा है बेतरी ने बांध काम के लिए